नमस्कार, HamariRai में आपका स्वागत है। बधाई हो आप सभी को। आप सोचेंगे कि ये बधाई किस बात की? बधाई इसलिए क्योंकि हमारी खिचड़ी ने गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगह बना ली है। जी हाँ, दिल्ली के इंडिया_गेट पर शनिवार को WorldFoodIndia में जाने माने शेफ संजीव कपूर समेत 50 खानसामों ने मिलकर 918 किलो खिचड़ी बनाई, जिसमें छौंक लगाने की महती जिम्मेदारी उठाई योग और बिजनेस गुरु रामदेव ने। बताया जा रहा है कि दाल, चावल, बाजरा, रागी, मूंग, छिलके वाली दाल और अलग-अलग मसालों के साथ इस खिचड़ी में 100 किलो देसी घी का तड़का रामदेव ने ही लगाया है। अब यह जानना दिलचस्प होगा कि यह खिचड़ी पातंजलि के उत्पादों से तैयार हुई है या बिना ब्रांड वाले भारतीय किसानों के अनाजों से। खिचड़ी बनाने में केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री Harsimrat Kaur बादल और राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने भी योगदान दिया। ऐसे भी पंजाब विधानसभा चुनाव हारने के बाद बादल परिवार के पास उपलब्धियों का टोटा पड़ गया था, लेकिन अब बादल परिवार की बहू Harsimrat Kaur ने खिचड़ी का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाकर उस कमी को थोड़ा पूरा कर दिया है। वैसे खिचड़ी को इस तरह सुर्खियों में लाकर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति दिलवाकर सरकार ने एक अच्छा काम किया है। खबर थी कि खिचड़ी को राष्ट्रीय व्यंजन यानी नेशनल डिश घोषित करने की तैयारी चल रही है, लेकिन मंत्री महोदया ने ट्वीट किया कि नेशनल डिश के नाम पर ख्याली खिचड़ी पकाना ठीक नहीं, खिचड़ी बन रही है लेकिन WorldFoodIndia में एक एंट्री के बतौर। सही है। दरअसल सरकार का मकसद खिचड़ी को ब्रांड इंडिया फूड के तौर पर स्थापित करना है। यह Modi सरकार की पुरानी रीत है कि जो चीज भारत में पहले से मौजूद है उसका ढेर सारा प्रचार कर बताते हैं कि देखो ये काम हमने ही किया है। खिचड़ी ताजा उदाहरण है जो सदियों से हमारी रसोई का हिस्सा है। भारत की अनेकता में एकता की जीती जागती तस्वीर है खिचड़ी। भारत के लगभग हर प्रांत में खिचड़ी अपने पारंपरिक रूप से बनती है। भा-, उत्तर भारत की अगर बात करें तो उत्तर भारत में मकर संक्रांति का पर्व खिचड़ी ही कहलाता है और दक्षिण भारत में पोंगल खिचड़ी का प्रतिनिधित्व करता है। गुजराती की खिचड़ी की विशेषता तो नरेंद्र Modi और अमित शाह जानते ही होंगे। तहेरी, पुलाव, बिरयानी भी खिचड़ी के ही रूप कहे जा सकते हैं। पंजाबी, सिंधी, जैनी खिचड़ी बनाने के अपने तरीके हैं और मालवा, बुंदेलखंड की खिचड़ी भी की भी अपनी विशेषताएं हैं। केदगरी नाम का एक डिश यूरोप में भी है जिसका अर्थ इंग्लिश डिक्शनरी में खिचड़ी ही लिखा है। शायद ये डिश भी इंडियन खिचड़ी से ही प्रभावित है। मिडिल ईस्ट के देशों में कोशियारी नामक पकवान भी खिचड़ी की तरह ही कई दालों और चावल को मिलाकर बनाया जाता है।
कहने का अर्थ यह है कि गिनीज बुक में आने से पहले ही भारतीय खिचड़ी विदेशों में अपनी धाक जमा चुकी है। भारतीय लोक परंपरा का महत्वपूर्ण हिस्सा है खिचड़ी। खिचड़ी पर लोक कथाएँ हैं। खिचड़ी के चार यार, घी पापड़, दही अचार जैसी तुकबंदियाँ हैं और सबसे मशहूर तो बीरबल की खिचड़ी का किस्सा है। गरीब धोबी को न्याय दिलाने के लिए बीरबल ने तो अपनी खिचड़ी नहीं पकाई, लेकिन अब तो राजनीतिक तकाजे सुशासन करने लगे हैं। गरीब की भलाई के नाम पर राजनीति में खिचड़ी पकाना आम बात हो गई है। इससे राजनेताओं को सत्ता की ताकत मिलती है। अब देखना है कि इंडिया गेट पर बनी खिचड़ी में Modi सरकार को बचे दो सालों में कितनी ताकत मिलती है। वैसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि सब जगह अपनी मौजूदगी का एहसास कराने वाले प्रधानमंत्री जी खिचड़ी पकाने के वक्त नजर नहीं आए। क्या वे गुजरात और हिमाचल में खिचड़ी पकाने में व्यस्त हैं? आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।